हेलो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज के टॉपिक में हम करेंगे भारतीय संविधान के कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद। इसमें हम ऐसे अनुच्छेद देखेंगे जो एग्ज़ाम में या तो आ चुके हैं या जो एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हो। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद और अनुसूचियाँ हैं? तो बताइए कि कितने अनुच्छेद है और कितनी अनुसूचियाँ हैं। तो ये है तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है और बारह अनुसूचियाँ हैं वर्तमान में भारतीय संविधान में। देखते हैं नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा ये बताया गया है। तो कौन से अनुच्छेद में बताया गया है? बारह में बताया गया है या एक या चौदह या अनुच्छेद सत्रह, किसमें बताया गया है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? ये अनुच्छेद एक में बताया गया है। देखते हैं ऐसे ही कुछ अनुच्छेद। अनुच्छेद एक में है संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, और वैसे ही इम्पोर्टेंट अनुच्छेद दो है, इसमें नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना के बारे में बताया गया है। और अनुच्छेद छः में किसके बारे में बताया गया है? भारत आने वाले व्यक्तियों को नागरिकता, इसके बारे में बताया गया है। और अनुच्छेद सात जो कि वेरी इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में आया है अभी ग्रुप डी के में, कि अनुच्छेद सात किससे रिलेटेड है? पाकिस्तान जाने वालों को नागरिकता, इससे रिलेटेड है ये। अनुच्छेद आठ में क्या है? भारत के बाहर रहने वाले व्यक्तियों की नागरिकता। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है। ये कौन-कौन से अनुच्छेद है? तो ये कौन से अनुच्छेद है सबको पता है, ये अनुच्छेद चौदह से अठारह तक है, जिसमें समानता के अधिकारों के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, ये कौन, ये चौदह से अठारह तक के अनुच्छेद कौन से हैं? अनुच्छेद चौदह में किसके बारे में बताया गया है? विधि के समक्ष समानता। अनुच्छेद पंद्रह में क्या है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में रिपीट होता है, धर्म जाति लिंग पर भेद का प्रतिषेध, ये अनुच्छेद पंद्रह से रिलेटेड है। अनुच्छेद सोलह में क्या है? लोक नियोजन में अवसर की समानता, ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। और जो ये है वेरी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद सत्रह किससे रिलेटेड है? ये है अस्पृश्यता का अंत, ये एग्जाम में बहुत बार आता है, हर एग्जाम में आता ही है ये क्वेश्चन। तो अनुच्छेद अठारह उपाधियों का अंत, ये भी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद उन्नीस वाक की स्वतंत्रता, इनको अच्छे से आप याद कर लेना। नेक्स्ट देखते हैं, प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? तो कौन से में है? अनुच्छेद सत्रह या अनुच्छेद उन्नीस ए या अनुच्छेद छिहत्तर या अनुच्छेद छत्तीस। तो किसमें है प्रेस, प्रेस की स्वतंत्रता कौन से अनुच्छेद में है? ये अनुच्छेद उन्नीस ए में है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता का अंत के बारे में बताया गया है? ये भी बताया था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये है अनुच्छेद सत्रह, इसमें बताया गया है अस्पृश्यता का अंत। नेक्स्ट देखते हैं इंपॉर्टेंट अनुच्छेद जो एग्जाम में आते हैं, इनको भी आप देख लीजिए। अनुच्छेद बीस में क्या है? अपराधों के दोष सिद्धि के बारे में संबंध में संरक्षण क्या है? अनुच्छेद बीस में अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण के बारे में कौन से अनुच्छेद में है? ये बीस में है। अनुच्छेद इक्कीस वेरी इंपॉर्टेंट, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से संबंध रखता है। अनुच्छेद इक्कीस के Railway ग्रुप डी में बहुत रिपीट हुआ है ये। छः से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में है? यह है अनुच्छेद इक्कीस क में। अनुच्छेद बाईस कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण। अनुच्छेद तेईस इंपॉर्टेंट है, मानव के दुर्व्यापार और बाल श्रम से रिलेटेड है। अनुच्छेद उनतीस अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। अनुच्छेद तीस में क्या है? शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों को अधिकार, ये है अनुच्छेद तीस में। अनुच्छेद बत्तीस वेरी इंपॉर्टेंट, संवैधानिक उपचारों का अधिकार कौन से अनुच्छेद में है? बत्तीस में है। अनुच्छेद चालीस वेरी इंपॉर्टेंट, ये Railway ग्रुप डी में बहुत बार रिपीट हुआ, ग्राम पंचायतों से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत आए हैं ग्रुप डी में। ये है अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायतों का संगठन, ग्राम पंचायतों के संगठन से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? यह है चालीस। अनुच्छेद इक्यावन ए मूल कर्तव्य से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार के बारे में बताया गया है? ये क्वेश्चन बहुत रिपीट हुआ है। तो कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 17 या अनुच्छेद 19 या अनुच्छेद 21 के या अनुच्छेद इक्यावन। तो कौन से में है 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार? ये है अनुच्छेद 21 के में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण के बारे में बताया गया है? ये भी क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। तो बताइए अनुच्छेद 12 या अनुच्छेद 19 या अनुच्छेद 22 या अनुच्छेद 34, तो कौन से में है? ये है अनुच्छेद 22 में। क्या है? कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण अनुच्छेद 22 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में मानव का दुर्व्यापार और बेगार तथा इसी प्रकार का अन्य बाल श्रम प्रतिनिषिद्ध है, प्रतिषिद्ध किया जाता है? तो किसमें किया जाता है? अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 13, अनुच्छेद 23 या अनुच्छेद 89। तो किसमें है ये? अनुच्छेद 23 में है। क्या है? मानव का दुर्व्यापार और बेगार तथा इसी प्रकार का अन्य बाल श्रम प्रतिषिद्ध किया गया है अनुच्छेद 23 में। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिरोध के बारे में बताया गया है? किसमें बताया गया है कि कारखानों में बालक काम नहीं करेंगे? तो ये कौन से अनुच्छेद में है? ये अनुच्छेद 24 में है।
नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मौलिक अधिकार के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट तो ये कौन सा है? अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद चौबीस, अनुच्छेद उन्नीस या अनुच्छेद इक्कीस। तो ये कौन सा है? अनुच्छेद चौबीस है। इसमें क्या है? मौलिक अधिकार के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में ये बताया गया है कि भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो ये कौन से अनुच्छेद में है? बताइए कौन से में है? अनुच्छेद 18 में है, अनुच्छेद 21 में है या तेईस में है या बत्तीस में है? तो कौन से में है? ये है अनुच्छेद बत्तीस में कि भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है वह नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो ये कौन से अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? अनुच्छेद 15 से 25 तक है या अनुच्छेद 26 से 34 तक है या अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक है या अनुच्छेद 55 से चौंसठ तक है। तो कौन से में है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में उल्लेख है? ये अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अनुच्छेद जो कि एग्जाम में रिपीट होते हैं। ये अनुच्छेद बावन जो है वेरी इंपॉर्टेंट है। भारत का राष्ट्रपति होगा, कौन से अनुच्छेद में है? ये बावन में है। ये क्वेश्चन बहुत बहुत बार रिपीट होता है एग्जाम में और ग्रुप डी के एग्जाम में बहुत शिफ्टों में ये आया था। और अनुच्छेद तिरपन में क्या है? संघ की कार्यपालिका की शक्ति के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद चौपन में राष्ट्रपति का निर्वाचन के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति की पदा अवधि की कब तक बने रहेंगे। अनुच्छेद सत्तावन में पुनर्निर्वाचन की पात्रता के बारे में बताया गया है राष्ट्रपति की। अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताओं के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद उनसठ में राष्ट्रपति के पद के लिए शर्तों के बारे में बताया गया है और अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान के बारे में बताया गया है। और वेरी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद इकसठ, ये है राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया, कौन सा है? अनुच्छेद इकसठ। नेक्स्ट देखते हैं, वैसे ही अनुच्छेद तिरसठ भी वेरी इंपॉर्टेंट कि भारत का उपराष्ट्रपति है, ये किस अनुच्छेद में है? ये है अनुच्छेद तिरसठ में। अनुच्छेद चौसठ में क्या है? उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना, ये किस अनुच्छेद में है? ये है अनुच्छेद चौसठ में। और अनुच्छेद बहत्तर राष्ट्रपति द्वारा समाधान की शक्ति, वेरी इंपॉर्टेंट कि राष्ट्रपति द्वारा समाधान की शक्ति किस अनुच्छेद में है? यह अनुच्छेद बहत्तर में।
वेरी इंपॉर्टेंट ये भी अनुच्छेद 79 में है संसद का गठन, उनासी में क्या है? अनुच्छेद उनासी में है संसद का गठन और अनुच्छेद 80 में है राज्यसभा की संरचना और अनुच्छेद इक्यासी में है लोकसभा की संरचना। वेरी इंपॉर्टेंट, इनको याद कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है? तो ये कौन सा अनुच्छेद देता है? अनुच्छेद 123 या अनुच्छेद 360 या अनुच्छेद 23 या अनुच्छेद 90। तो कौन सा देता है अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति को? ये देता है अनुच्छेद 123। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकतंत्र के प्रति उत्तरदायी है? ये किस अनुच्छेद में बताया गया है? ये अनुच्छेद इक्यासी में या अनुच्छेद तिरासी में या अनुच्छेद चौंसठ या अनुच्छेद पिचहत्तर, किसमें बताया गया है कि मंत्रीगण है वो सामूहिक रूप से लोकतंत्र के प्रति उत्तरदायी होंगे? ये बताया गया है अनुच्छेद पिचहत्तर में। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? ये किस अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 45, अनुच्छेद इक्यावन या अनुच्छेद इकसठ। तो किसमें बताया गया है भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? इसके बारे में ये बताया गया है अनुच्छेद इकसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में अखिल भारतीय सेवाएं के बारे में बताया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में रिपीट हुआ है। क्या है कि अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद पिचानवे, अनुच्छेद 312, अनुच्छेद 118, अनुच्छेद 109। तो कौन से में है अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में? ये है अनुच्छेद 312 में। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में उच्च न्यायालय को कुछ रिट जारी करने की शक्ति है? ये किस अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद 226, अनुच्छेद 133, अनुच्छेद 343 या अनुच्छेद 156। तो किस में बताया गया है उच्च न्यायालय को कुछ रिट जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है? ये है अनुच्छेद 226 में। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताया गया? किस अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद 80, अनुच्छेद 119, अनुच्छेद 107, अनुच्छेद 155। तो किसमें बताया गया है राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में? ये अनुच्छेद 155 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत का राष्ट्रपति होगा ये बताया गया है? किस अनुच्छेद में बताया गया है भारत के राष्ट्रपति के बारे में? अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद अठहत्तर, अनुच्छेद बावन, अनुच्छेद 123। तो किस में बताया गया है? ये अनुच्छेद बावन में बताया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा।
नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति द्वारा समाधान की शक्ति के बारे में बताया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आता ही है। तो ये है अनुच्छेद बहत्तर, अनुच्छेद तिरानवे, अनुच्छेद चौरासी, अनुच्छेद 123। तो किसमें बताया गया है राष्ट्रपति द्वारा समाधान की शक्ति के बारे में? ये अनुच्छेद बहत्तर में बताया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत का महान्यायवादी के बारे में बताया गया है? तो भारत के महान्यायवादी से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद बारह, अनुच्छेद छिहत्तर, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद 123। तो कौन सा है महान्यायवादी से संबंधित? अनुच्छेद छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स अनुच्छेद। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में बताया गया है? तो कौन से अनुच्छेद में बताया गया है? 143 में या 123 में या 124 में या 155 में? कौन से अनुच्छेद में बताया गया उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में? ये बताया गया है अनुच्छेद 124 में। वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य का महाधिवक्ता के बारे में बताया गया है? तो ये अनुच्छेद 165, अनुच्छेद 203, अनुच्छेद 123, अनुच्छेद 70। तो किसमें बताया गया है राज्य के महाधिवक्ता के बारे में? ये अनुच्छेद 165 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध के बारे में बताया गया है? ये क्वेश्चन अभी एग्जाम में आया था Railway ग्रुप डी के, कि संविधान के किस अनुच्छेद में दिल्ली के संबंध में विशेष उपबंध के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 123, अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए ए, अनुच्छेद 323 या अनुच्छेद 345। तो कौन से में बताया गया है दिल्ली के संबंध में? कौन सा अनुच्छेद है? यह है अनुच्छेद दो सौ उनचालीस ए ए। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है? वेरी इंपॉर्टेंट। कौन से में है? अनुच्छेद 315 में, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, अनुच्छेद 119 में या अनुच्छेद 107 में। तो किसमें है संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति? कौन से अनुच्छेद में है? ये है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, 68 में, 368। नेक्स्ट देखते हैं, लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 136, अनुच्छेद 165 या अनुच्छेद 108। तो किसमें दिया गया है? लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान किस अनुच्छेद में है? ये अनुच्छेद 108 में है।
नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में ये बताया गया है कि संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है? ये कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 315, अनुच्छेद 355 ए, अनुच्छेद 300 ए या अनुच्छेद 17। तो किसमें बताया गया है संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है? ये बताया गया है अनुच्छेद 300 ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। भारत में बाहरी आक्रमण तथा सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 350, अनुच्छेद दो सौ बावन, अनुच्छेद 23 या अनुच्छेद तीन सौ बावन। कौन से में है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के बारे में? यह अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। ऐसे ही राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन में क्या है? आपातकाल की उद्घोषणा, राष्ट्रपति आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल। और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में क्या है? राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता के मामले में प्रावधान या राष्ट्रपति शासन। जो राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगता है वो किसमें है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है। और अनुच्छेद 360 में क्या है? वित्तीय आपातकाल के संबंध में प्रावधान। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण है? ये किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 50, अनुच्छेद 13, अनुच्छेद 23 या 123। ये है अनुच्छेद 50 में कि कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 16, अनुच्छेद 112, अनुच्छेद 19 या अनुच्छेद 13। किसमें बताया गया है वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में? यह बताया गया है अनुच्छेद 112 में। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय के बारे में बताया गया है? कौन से में है? कौन से अनुच्छेद में बताया गया है कि राज्यों के लिए उच्च न्यायालय के बारे में? अनुच्छेद 178, अनुच्छेद 130, अनुच्छेद 214 या अनुच्छेद 90। ये अनुच्छेद 214 में बताया गया है राज्यों के लिए उच्च न्यायालय के बारे में। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है? कौन से में है? अनुच्छेद 180, अनुच्छेद 13, अनुच्छेद 280 या अनुच्छेद 90। किसमें बताया गया है वित्त आयोग के बारे में? ये अनुच्छेद 280 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन के बारे में बताया गया है? क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। अनुच्छेद 118, अनुच्छेद 340, अनुच्छेद 231, अनुच्छेद 190। तो किसमें बताया गया है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में? ये बताया गया है 340 में। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद एक सौ इक्यासी, अनुच्छेद 113, अनुच्छेद 123, अनुच्छेद 148। तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में किस अनुच्छेद में है? ये अनुच्छेद 148, ये भी एग्जाम में आया है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये प्रावधान दिया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी? ये भी Railway ग्रुप डी के एग्जाम में आया है। अनुच्छेद 188, अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 233 या अनुच्छेद 90। तो किसमें बताया गया है कि संघ की जो राजभाषा वो हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी? ये बताया गया अनुच्छेद 343 में। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आया हुआ है, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास है? ये किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक सौ उनतीस, अनुच्छेद 248, अनुच्छेद 123 या अनुच्छेद 343। किसमें है कि जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो केंद्र के पास है? ये है अनुच्छेद 248 में। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है? कौन से में है? अनुच्छेद 335, अनुच्छेद 13, अनुच्छेद 123 या अनुच्छेद 90। किसमें है आरक्षण का प्रावधान? ये है अनुच्छेद 335 में। नेक्स्ट देखते हैं, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान किस अनुच्छेद में? राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 338 में या 338 ए में, उपरोक्त दोनों या अनुच्छेद 90। तो ये किसमें है? ये उपरोक्त दोनों में है। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 13, अनुच्छेद 355 या अनुच्छेद 315। तो किसमें है ये? अनुच्छेद 315 में क्या है? संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान। नेक्स्ट है, कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? तो कौन सा अनुच्छेद है वो? 123 या अनुच्छेद उनसत्तर, अनुच्छेद 44 या अनुच्छेद दो सौ उनपचास। तो ये कौन सा है जो संसद को राज्य सूची के विषय में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? ये है अनुच्छेद दो सौ उनचास या 249 अनुच्छेद है जो संसद को राज्य सूची के विषय में विधि बनाने के लिए शक्ति प्रदान करता है। Thank you दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक किए कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.